कि मुश्कार दोस्तों क्लस नाइंत मारा स्टेट बोर्ड पैजमेटिक्स पर्ट फर्स्ट अलजेब्रा उसमें चप्टर नुम्बर सेकेंड प्रैक्टिस से 2.3 के दो मेन कोशन हो चुके हैं अब थर्ड कोशन अभी शुरू है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी क अनुरुद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए थर्ड कोशन कहा है देखिए क्लासिफाइद गिवन सर्ट्स इंटु लाइक सर्ट्स एंड अनलाइक सर्ट्स पहले हम यह थोड़ा समझ लेते हैं कि लाइक सर्ट्स और अनलाइक सर्ट्स क्या होते हैं लाइक सर्ट में और और रेडिकेंड सेम होते हैं ऐसे सर्ट को हम लाइक सर्ट कहते हैं जैसे कि क्यूब रूट आफ फाइव और नाइन क्यूब रूट आफ फाइव यह बन क्यू Certs को अगर इन में से order किसी सबसुर्ण फॉर्थ रूट उप पफॉघ इन दोनों नमबूर्स की जगए अलग अलग नमबर उंटो हो यह अनल Inf i1 18 के लाइंगे खर्ञत के शक्तिकेशंपल कि सब्वेज छुड ऑफ क्ट BUT फॉड़ जाएंग् पूर ओर्डर भी अलग अलग है और रेडिकेंट भी अलग अलग है इन में से अगर एक भी अलग अलग हो तो यह अनलाइक सर्ट्स कह लाएंगे तो अब चलिए कॉशन अंसर मतलब यह कॉशन हम साल कर लेते हैं है है हम और फाइट रूट्स के रूट अब ऊफरिटीन है अब लाइक है या लाइक है सेच एजय करने अपर हमें का सिंप्लिस्ट फॉर्म लेना सब्सक्रो का सुटовор होता है ज Scripture अब है तो सिंप्लिस्ट फॉर्म लेने के लिए फिप्टी ने के प्राइम फेक्टर हमें फाइंड करने होता है तो 52 को 2 से लिएड होगा तो यह वगा 2 2 जा 4 2 6 जा 12 फिर 2 से लिएड होगा 2 1 जा 2 2 3 जा 6 13 1 जा 13 2 2 13 अब देखिए 2 2 13 आ गया तो 2 का एक ग्रूप बन गया है यहां पर स्क्रूट है तो हमें 2 का ग्रूप बनाना है अब जिनका ग्रूप बन गया 2 उन दोनों के बतले में एक को इस क्रूप के बाहर लिखना है तो यह 2 और स्क्रूप के अंदर 13 रहेगा जिनका ग्रूप नहीं बना तो रूट 15 इस इकल टू तो रूट 13 और यह 5 रूट 13 अब देखें रूट 13 रूट 13 order भी सेम है 2 ready can भी सेम है hence order and ready can are same hence square root of 52 and 5 into square root of 13 और लाइक सर्ट्स यह लाइक सर्ट्स हैं अब स्क्रूट आफ 52 मैंने क्यों लिखा है क्योंकि यहां पर कॉश्चन में दिया गया है तो स्क्रूट आप 52 लिखिए या फिर इसे हम 2 स्क्रूट आफ 13 भी लिख सकते हैं अब इसे हम्सक्रूट आफ 68 इन फ़ाइव स्क्रूट आफ त्री अब स्क्रूट आफ 68 मतलब 68 के प्राइम फैक्टर हमें पाइंट करने है तो कि आइड करने के बाद 23 24 तो तू से डियाड करिये 17 टूजा 34 17 को 17 से डियाड होगा 17 वन्जा 17 तो 64 का जो स्क्रूट है उसमें हमें 64, sorry 68 है तो square root of 68 में 68 के लिए 2 into 2 into 17 लिखना है 2 into 2 into 17 अब 2 का एक group यहां पर बन गया 2 का दो numbers का 2 two times तो square root है इसलिए इनके बदले में एक 2 हमें square root के बाहर लिखना है और 17 को square root के अंदर अब यह 2 root 17 और 5 root 3 तो यहां पर 17 अब square root square root order तो same है लेकिन ready can same नहीं है 17 और 3 तो यहां पर हम लिख सकते है different ready can ready can different है is square root of 68 and 5 root 3 square root of 60 and 5 square root of 3 3 तो 3 तो 3 का यहां पर एक group बन गया and equal ready can equal लिख सकते हैं same ready can hence 4 square root of 18 and 7 square root of 2 are like certs यह like certs हैं अब देखिए 19 square root of 12 and 6 root 3 अब फिर वही square root of 12 के हमें prime factor find करने होता है तो यह देखिए 2 into 2 4 4 into 3 12 होगा और 6 root 3 अब 19 into square root है तो 2 का एक group 2 2 इन दोनों के पिरले में 1 2 square root के बाहर square root के अंदर 3 रहेगा तो 19 into 2 38 root 3 और यह होगा 6 root 3 root 3 root 3 square root square root other way order same same order and equal ready can hence 19 square root of 12 and 6 root 3 are like certs आपको समझ में आ गया होगा अभी जो भी cert दिये गए है उनके simplest form करिए simplest form में अगर 1th order मतलब जो भी order है और ready can अगर same है तो वो like certs कहलते हैं या फिर वो unlike certs रहेंगे 5 square root of 22 7 square root of 32 अब square root square root order each same order तो same है लेकिन but different radicand different radicands is 5 square root of 22 and square root 7 square root of 32 अब देखिए 22 के अगर हम prime factor find भी कर लेते हैं तो 2 into 11 और 33 के 3 into 11 तो इनमें same number का group यहां पर नहीं बनता तो square root के बाहर कोई भी नहीं आएगा और यह square root जो है वो cancel नहीं होगा तो अब मतलब cancellation करने के ज़रूद नहीं है लेकिन square root के बाहर कोई भी number यहां पर नहीं आएगा तो 5 root 22, 7 root 33 यह number ऐसे ही रहेंगे तो यह simplest form है दोनों का simplest form यही है 5 root 22 का simplest form 5 root 22 ही है और इसका भी वही है तो इसलिए यह जो दो numbers हैं वो unlike certs कहलाएंगे तो are unlike certs 5 root of 5 and screw top 75 5 root of 5 5 के तो हम prime factor 5 नहीं कर सकते अब 75 के लिए अब देखे डारेटली यहां पर कैसे factors लिखने हैं देखे 75 को 3 से भी रहाड होता है 5 से भी होता है तो 5 into 5 25 25 75 होता है तो 5 into 5 into 3 तो 5 root 5 अब 5 5 का यहां पर एक group बन गया 2 का दोनों की एक पेर बन गई तो इन दोनों के पतले में एक 5 screw root के बाहर लिखना है और screw root के अंदर 3 तो 5 root 5 5 root 3 यहां पर order सेम है order is same but different radicants different radicants radicants different है इसलिए 5 root 5 and root 75 are unlike certs अब इसलिए होते देखिए मतलब उसका इस क्या है इस कंसेप्ट का लाइक और अनलाइक का अगर लाइक सेट्स हैं तो उन में हम एडिशन कर सकते हैं addition और subtraction और अगर unlike है अनलाइक सेट्स में अगर order सेम है तो हम उनका multiplication है डिविजन कर सकते हैं अगर order different है तो order सेम करके हमें multiply और डिविजन जो है वो करना होता है question number 4 है देखिए simplify the following search जो भी search दिए गए है इनको simplify करना है simplify करना है इसका मतलब simplest form में हमें answer लिखना है तो square root of 27 तो इसलिए हमें square root of 27 के प्राइम factor find करना है तो 3 into 3 into 3 तो 3 into 3 इन दोनों का एक group बन गया तो इनके बतले में एक 3 square root के बाहर लिखिए और square root के अंदर 3 लिखिए तो यह 3 root 3 answer होगा simplest form में अब और एक दूसरी method है कि जैसे हम multiply करते हैं yunt root of a into yunt root of b search का multiplication तो yunt root of a into b तो इसे हमें reverse order में अगर लिखना है तो yunt root of a into b is equal to अगर इन में multiplication है तो yunt root a को लिखिए फिर multiply करिए yunt root b को लिखिए yunt root of b अब ऐसे ही यहां पर हमें कैसे solve करना है देखिए yunt root of 27 के लिए 27 का एक factor जो perfect square हो यहां पर 2 है order तो perfect square cube है 3 है तो perfect cube 4 है तो power 4 जिस number की है वो number अब 27 में 9 into 3 है 27 नाइन जो है वो perfect square है तो yunt root of a into b 3 तो yunt root 9 को लग लिखना है 3 को लग लिखना है तो square root of 9 into square root of 3 हम ऐसे भी लिख सकते हैं 9 का square root होगा 3 और यह root 3 है अब आप इन दोनों में से कोई भी एक method से जो answer है वो solve कर सकते हैं अब second question है देखिए square root of 50 तो 50 को हम 25 into 2 लिख सकता है 25 5 का square root है square है तो 25 का square root 5 होगा तो 5 square root के बाहर लिखिया और 2 का square root हमें नहीं मिलदा तो root 2 लिखिये थर्ड question देखिए square root of 250 250 के या तो prime factor find कर लेजे या directly हम 25 into 10 लिख सकते हैं तो इससे हम लिख लेता है 25 into 10 prime factor भी find करके देखिए अब 2 से अगर हम divide करें तो 2 1 जा 2 2 जा 4 2 5 जा फिर 5 से divide होगा 5 25 फिर 5 5 5 5 5 5 5 5 25 25 अब 5 की एक पेर यहां पर बेनेगी 5 into 5 25 25 तो 25 का स्कुरूट इंदोनों के बीद में एक इनका ग्रूप नहीं बना दो दो नुंबर्स का तू के साथ और एक टू चाहिए तभी ये टू हम बाहर लिख सकते हैं और फाइव के साथ और एक पाई चाहिए तो नहीं है टू और फाई का ग्रूप नहीं बना तो यह दोनों भी स्कुरूट के अंदर होंगे और मॉल्टिप्लाइ इनका होगा तो 5 स्कुरूट आफ 10 यह इनका अंसर होगा अब नेक्स्ट जो कुशन है देखिए 4th स्कुरूट आफ 100 12 अब स्कुरूट आफ 112 के लिए फिर प्राइम वेक्टर फैंड कर लिए कर लिजे 112 को 2 से डिवाइड होगा टू 5 से 10 टू 6 से 12 फिर टू से डिवाइड करें टू टू से डिवाइड होगा 14 फिर टू से डिवाइड होगा सेवन टू सेवन ल 업 बड़िताना चैनल को यहां टू टाइमस टू टाइमस टू टू टू टाइमस इन दोनों के बदले में एक प्र Southwest के बाहरस इन दोनों के वहले das मियरणों इएक श्क्मला और स्कुरूट के अंदर जिनका ग्रूप नहीं बना तो टो इंटू 2 यहां पर होगा 4 square root of 7 इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं square root of 12 sorry 112 is equal to square root of 2 into 2 into 2 into 2 into 7 लिखिए अब इनके लिए 2 into 2 square root के बाहर फिर यहां पर square root of 7 4 root 7 ऐसे भी लिखिए दूसरी method है अब इनका सभी का multiplication करें 2 into 2 4 4 into 2 8 8 into 2 16 16 square root के अंदर into यहां पर 7 अब 16 का square root अलग और 7 का square root अलग 16 का square root होगा 4 into square root of 7 अब जो लास्ट question है इसमें हो है square root of 168 अब देखिए square root of 168 के फिर prime factor हमें paint करने है 168 तो अब prime factor के बजाए यह भी कर सकते हैं कि जो perfect square numbers हो उन से इसे divide करें सबस हम एक perfect square ले लेते हैं 4 सबसे पहले 2 का square होगा 4 3 का square होगा 9 4 का square होगा 16 अब इन में से कोंसे कोंसे number से इसे divide होता है वो चेक करना है फिर 25 5 का square फिर 36 तो यहां इतने नहीं नंबर से चेक करें 49 16 और 25 से तो आप देखें यहां इसे फॉर से होता है फॉर फॉर्जा सिक्स्टीन फॉर्ट उजाइट 42 को ना फॉर्जाइड होगा यह नहीं से होगा यह 16 से यह 25 से नहीं होता है तो 4 इंटू 42 तो हम इसे लिख सकते हैं 4 into square root of 42 तो 4 का square root होगा 2 और 42 का square root हमें नहीं मिलेगा तो answer लिखना है 2 into square root of 42 तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों इसे मतलब simplest form of a third यह point जहेब वो हमने यहाँ पर discuss किया है अब next जो वीडियो होगा उसमें comparison of a third के जो कुछ examples है वो हमें examples next वीडियो में explain करेंगे तो ठीक है thank you दोस्तो